जय हिंद दोस्तों, और आज के हमारे सभी नवीन प्रबुद्ध दर्शक और सब्सक्राइबर्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है गेट योर Solution में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत में जितने भी टॉप लेवल के SMALL FINANCE BANK हैं उनके बारे में। साथ में जानेंगे फ्रेंड्स इन बैंकों में आप कैसे अप्लाई करें ताकि आपको इन बैंकों में जॉब मिल सके। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में कुछ ऐसी टेक्निक के बारे में बताएंगे जिनको फॉलो करके आप इन बैंकों में जॉब पा सकते हैं। अगर सबसे पहले बात करें SMALL FINANCE BANK की, तो फ्रेंड्स ये भी बैंकों की तरह ही होते हैं। प्रॉपर जो बैंक काम करते हैं ये भी वो काम करते हैं, लेकिन ये बैंक स्मॉल लेवल पे काम करते हैं। इन बैंकों को सर्विस प्रोवाइड करने का एक लिमिटेशन दिया जाता है, उसी के अंदर इनको काम करना पड़ता है। फ्रेंड्स, आपको बताना चाहूँगा इन बैंकों की नॉर्मली दो टाइप की ब्रांचेस होती हैं, जिनमें ये दूर दराज के गांवों की जो महिलाएं हैं जो कुछ छोटे मोटे काम करती हैं उनको ग्रुप लोन प्रोवाइड कराते हैं। उनको जीएलजी शाखा भी कहा जाता है, एक वो शाखा होती है। उसके बाद फ्रेंड्स जो छोटे उद्यमियों और व्यापारियों को जो लोन प्रोवाइड कराते हैं और बैंकिंग सेवाएं प्रोवाइड कराते हैं उसको बोलते हैं जनरल बैंकिंग। तो दो प्रकार की शाखाएं होती हैं और इनमें अलग-अलग टाइप की पोस्ट होती हैं, जिनमें फ्रेंड्स अगर आप ट्वेल्थ किए हैं या फिर ग्रेजुएशन या फिर एक्सपीरियंस्ड हैं तभी आप इन बैंकों के लिए अप्लाई कर सकते हैं और जॉब पा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं पहले भारत के top 10 small finance bank के बारे में। यहाँ पर आप इनकी लिस्ट देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स, वर्तमान समय में भारत में जो टॉप लेवल के SMALL FINANCE BANK हैं और वो प्रॉपर काम कर रहे हैं उनके बारे में बात करते हैं। फ्रेंड्स, आप यहाँ पर देख सकते हैं बैंक का नाम, headquarter, tagline, MD, CEO, CMD, chairman और इनकी वेबसाइट है। फ्रेंड्स, इन सभी बैंकों की जो वेबसाइट है आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। वहां पर जाकर इनकी वेबसाइट ओपन करें और जो स्टेप मैं आपको बता रहा हूं उनको एक एक करके जरूर फॉलो करें। सो फ्रेंड्स, अगर बात करें SMALL FINANCE BANK की तो इसमें देख सकते हैं आप, पहला AU Small Finance Bank, दूसरा है Equitas Small Finance Bank, फिर है ESAF Small Finance Bank, फिर है Fincare Small Finance Bank, Jana Lakshmi Small Finance Bank, Capital Small Finance Bank, Ujjivan Small Finance Bank, Utkarsh Small Finance Bank, Suryoday Small Finance Bank, then उसके बाद है North East Small Finance Bank. So friends, ये रहे टॉप 10 भारत के SMALL FINANCE BANK। और उसके बाद अब बात करेंगे फ्रेंड्स उन तरीकों की जिन स्टेप को फॉलो करके आप इन बैंकों में जॉब पा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं पहले स्टेप की। सो फ्रेंड्स, पहला स्टेप ये है कि जिस भी बैंक में जो मैं आपको ये top 10 small finance bank का नाम बताया, सो फ्रेंड्स सबसे पहले आपको गूगल पे सर्च करना होगा इस बैंक का नाम। देन उसके बाद इस बैंक की वेबसाइट पे आपको जाना होगा। वहां पर आपको इसमें आपको कैरियर का एक टैब मिलेगा, वो उसमें आपको क्लिक करना है। सो फ्रेंड्स, उस बैंक की जितने भी करंट ओपनिंग्स होगी वहां पे आपको दिख जाएंगी और वहां से आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी बैंक, जो मैं आपको ये 10 बैंक के नाम बताए, इनमें किसी भी बैंक की वेबसाइट पे आप ओपन करके कैरियर टैब में जाकर आप इनके जो ओपनिंग्स हैं उनके बारे में देख सकते हैं और वहां से आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं।
सो फ्रेंड्स, अगर इन बैंकों की आप वेबसाइट ओपन करते हैं, वहां पर आपको कैरियर का टैब नहीं मिलता है, तो आपको गूगल पे सर्च करना है बैंक का नाम प्लस कैरियर। जैसे मैं सर्च करता हूं Fincare Small Finance Bank या फिनकेयर बैंक कैरियर। अगर इसकी वेबसाइट पे अगर जाएंगे फ्रेंड्स, वहां पर आपको कैरियर का टैब नहीं दिखेगा। उसके बाद आपको गूगल पे सर्च करना होगा फिनकेयर कैरियर। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारी वेबसाइट ओपन है, इसमें आपको यहाँ पे क्लिक करना है। इसमें क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो करंट ओपनिंग्स है उसके बारे में आपको यहाँ से इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। सो फ्रेंड्स, ये रहा पहला स्टेप, जिसमें आप इन बैंकों की जो करंट ओपनिंग है वो आप ऑनलाइन पता करके और ऑनलाइन ही आप इनके लिए अप्लाई कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, हमारे वो सभी साथी जो एक्सपीरियंस हैं, इस तरीके से उनके पास फॉलोअप आने के चांसेस रहते हैं, उनके पास बैंक के कॉल आने की संभावनाएं ज़्यादा रहती हैं क्योंकि वो एक्सपीरियंस है। लेकिन हमारे वो सभी साथी जो फ्रेशर्स हैं उनके पास हो सकता है इसका कॉल ना आए। सो फ्रेंड्स, उनके लिए अब बात करते हैं दूसरे स्टेप की। फ्रेंड्स, अगर दूसरे स्टेप की बात करें तो आपको उनसे कॉन्टैक्ट करना है जो आपके परिचित के हैं, जो आपके रिलेटिव हैं, जो प्राइवेट बैंकों में जॉब करते हैं, उनसे आप कांटेक्ट करके इनके बारे में इंफॉर्मेशन लें। साथ ही जिस बैंक में वो काम करते हैं वहाँ पे वैकेंसी के बारे में पता करें और इन बैंकों के वैकेंसी के बारे में भी पता कर सकते हैं। और साथ ही इस इन बैंकों में हम कैसे जॉब कर सकते हैं, कैसे जॉब पा सकते हैं, इनका वर्किंग कल्चर क्या है, वो सारी चीज़ें समझने के बाद आपको एक आइडिया लग जाएगा कि हमें इन बैंकों में जॉब करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। फ्रेंड्स, आपको बताना चाहूँगा, अगर आपके पास वर्क अंडर प्रेशर की एबिलिटी है तथा साथ ही आप लोगों से मिलना जुलना पसंद करते हैं और सेल्स भी करना पसंद करते हैं, तो आप इन बैंकों में आसानी से जॉब पा सकते हैं और जॉब को कर भी सकते हैं और ग्रोथ भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास ये दोनों एबिलिटी नहीं है तो हो सकता है आपको इसमें प्रॉब्लम जाए। कुछ समय आप इसमें जॉब करने के बाद आप यहाँ से क्विट कर दें। तो सारी इन्फॉर्मेशन आप कलेक्ट करें इन बैंकों से रिलेटेड, देन उसके बाद ही यहाँ पर आप अप्लाई करें। फ्रेंड्स, आपको बताना चाहूँगा, हर जगह आप देखेंगे कि वहाँ पे अगर जो जिनके रिलेटिव रहते हैं या फिर जो पहचान के रहते हैं, वहाँ पर अगर किसी भी संस्थान में अगर वहाँ पर वैकेंसी रहती है तो आप अपने रिलेटिव या पहचान वाले को ही पहली प्राथमिकता देते हैं या फिर वहाँ पर उनको बुलाते हैं। फ्रेंड्स, ये हर जगह नहीं, लेकिन फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट तक ये होता है। जब भी जिस भी संस्थान में आप काम करते हैं वहाँ पर आपके जितने भी परिचित के होंगे, वहाँ पर अगर वैकेंसी आती है तो सबसे पहले आप उनको बताएंगे और कोशिश करेंगे कि वही उस पोस्ट को हासिल करें और उस जॉब को पा सकें। सो फ्रेंड्स, अपने रिलेटिव या फिर अपने पहचान के या फिर आपके आसपास जो भी बैंक में काम करते हैं उनसे आप इस बारे में ज़रूर पूछें। सो फ्रेंड्स, ये रहा दूसरा तरीका। इसमें हो सकता है आपके 50% आपके जॉब लगने की संभावना है, ये दो स्टेप को फॉलो करके। सो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं तीसरे स्टेप की। तीसरे स्टेप में आपको ये करना है कि जहां पर भी आप रहते हैं गूगल पे आपको सर्च करना है स्मॉल फाइनेंस बैंक इन। जैसे मैं भोपाल में रहता हूं तो मैं सर्च करूंगा गूगल पे small finance bank in Bhopal. तो फ्रेंड्स, भोपाल में जितने भी स्मॉल फाइनेंस बैंक की लिस्ट होगी वो सभी आपके सामने यहाँ पर ओपन हो जाएगी। जैसे आप किसी भी डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं तो उसका नाम लास्ट में ऐड कर दें, उसके बाद गूगल पे सर्च करें। यहाँ पर आपको फ्रेंड्स हर बैंक की ब्रांच का लोकेशन और एड्रेस सारी चीज़ें आपको यहाँ से मिल जाएंगी, उनको नोट करें। देन उसके बाद जो भी आपके नियरेस्ट ब्रांचेस हैं जिस भी स्मॉल फाइनेंस बैंक की, वहाँ पर डायरेक्ट आप जाके विजिट करें और इस बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करें कि इस बैंक में मैं कैसे जॉब पा सकता हूँ, साथ ही इसका इंटरव्यू कहाँ पे कंडक्ट कराया जाता है, जॉब से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। सो फ्रेंड्स, डायरेक्ट आप इन बैंकों पे विजिट करें, गूगल पे इनका एड्रेस पहले सर्च कर लें। अगर आपके ब्रांच से ज़्यादा दूर नहीं है तो वहाँ खुद आप जाकर इनके बारे में पता करें। फ्रेंड्स, देन उसके बाद अगर आप जहाँ पर भी रहते हैं वहाँ से बहुत दूर इनकी शाखाएं हैं तो आप इन बैंकों की वेबसाइट पे कॉन्टैक्ट अस में जो नंबर दिया रहता है वहाँ डायरेक्ट आप कॉल करके इन बैंकों की वैकेंसी के बारे में पता कर सकते हैं। वहाँ पर आपको इन बैंकों की कौन-कौन सी पोस्ट के लिए ओपनिंग्स हैं और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है और कैसे आपको अप्लाई करना है, सारी प्रोसेस आपको वहाँ से मिल जाएंगी। सो फ्रेंड्स, ये रहे तीनों स्टेप। फ्रेंड्स, अगर आप इन तीनों स्टेप को फॉलो करते हैं तो आपको इन बैंकों में आप किसी भी बैंक में आपकी जॉब लग जाएगी। फ्रेंड्स, ये वो तरीका है जिसके माध्यम से हमारे कई साथियों को जॉब मिली है और वो अभी प्रॉपर इन बैंकों में जॉब कर रहे हैं। सो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं चौथे स्टेप की। इसमें आपको फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे Naukri dot com, Quikr dot com, sign dot com या फिर मॉन्स्टर इंडिया या फिर इंडीड डॉट कॉम। यहाँ पर आपको जाकर अपना रिज्यूम अपलोड करना होगा और यहाँ से भी आपको इन बैंकों की वैकेंसी के बारे में पता चल सकता है। लेकिन फ्रेंड्स, आपको बताना चाहूँगा इन वेबसाइट पे जैसे ही आप रिज्यूम अपलोड करेंगे यहाँ से आपके पास बहुत सारे फर्जी कॉल आना स्टार्ट हो जाएंगे। यहाँ से आपके पास फ़ोन आएंगे कि मैं आपका एच डी एफ सी बैंक या फिर एक्सिस बैंक में जॉब लगवा दूंगा, लेकिन उसके पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, उसके लिए आपको एक फ़ीस जमा करना पड़ेगा। सो फ्रेंड्स, इस तरह के कॉल्स पे आपको बिल्कुल भी भरोसा नहीं करना है, ये सारे फर्जी कॉल्स हैं। जो भी आपके पास रियल कॉल आएंगे वो पैसे की डिमांड नहीं करेंगे, संस्था के बारे में बताएंगे, आपकी पोस्ट के बारे में बताएंगे और सैलरी के बारे में बात करेंगे, वो पैसे की बिल्कुल भी बात नहीं करेंगे। तो इस तरह से आपको रियल और फेक कॉल को पहचानना है। सो फ्रेंड्स, ये रहे चार तरीके जिनसे आप इन टॉप स्मॉल फाइनेंस बैंक में जॉब पा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो को देखने के बाद अगर आप इन स्टेप को फॉलो करते हैं, भारत के इन टॉप स्मॉल फाइनेंस बैंक में से किसी में भी आपकी जॉब लग जाएगी। अगर आपकी जॉब लगती है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको प्रॉब्लम जाती है इन चार स्टेप को फॉलो करने के बाद भी तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। उसके बाद फ्रेंड्स, हम नए तरीकों को सर्च करके आप तक पहुंचाने का प्रयास करेंगे ताकि आप इन बैंकों में जॉब पा सकें। सो फ्रेंड्स, ये रहे सभी स्टेप जिनको फॉलो करके आप इन बैंकों में जॉब पा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो को बनाने का मेरा उद्देश्य, अगर आप बैंकिंग सेक्टर में करियर बनाना चाह रहे हैं या फिर नौकरी की तलाश करना चाह रहे हैं, इस वीडियो के माध्यम से आपकी हेल्प हो सके। सो फ्रेंड्स, इन स्टेप को आप जरूर फॉलो करें और आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। सो फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए, साथ में अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। सो फ्रेंड्स, अभी तक इस वीडियो के देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।